हाँ देखो GRAPH GUIDE 1 में हमने कुछ ग्राफ तो हमने पढ़ लिया था, हमने मैंने सिखाया था आपको, ठीक है। तो अब देखो ग्राफ 1 में क्या था, y is equal to x के लिए जो आइडेंटिटी ग्राफ था, स्क्वायर ग्राफ सीखा आपने, y is equal to x square, cube का सीखा y is equal to x cube। आखिरी जो सीखा था आपने, आई थिंक ये था f x is equal to x power two n, ठीक है। तो ये हमेशा एन के वैल्यू अगर हम लोग इस रूल्स पे लेके आते हैं तो वो क्या होगा, 1 2 3 4 5 6 ऐसा लिखते जाएँगे तो पावर क्या बनेगा, ऑलवेज इवन बनना था। अब इसमें थोड़ा सा एक चीज़ ऐड करते हैं, इसमें माइनस वन कर देते हैं, ठीक है। जब आपने ये माइनस वन कर दिया, अब क्या होगा, एफ एक्स की वैल्यू क्या क्या, मतलब एफ एक्स का जो फॉर्मूला बनेगा क्या क्या आ सकता है, आप इनका 1 पुट कर सकते, 2 पुट कर सकते, 3 पुट कर सकते, है ना। तो अगर आप ऐसा करते हो, ठीक है, तो हमें क्या मिलेगा, x power 1, x power 3, x power 5, इस तरह से मिलता चला जाएगा। लिख सकते हैं ना ये, यहाँ तक समझ आ रहा है। अब देखो फिर से हम लोग देखते हैं कि भाई अब मतलब क्या हो गया, x, x power cube, x power 5, x power 7, 9 ऐसा होता जाएगा, ठीक है। फिर से वो पहले वाली चीज़ करते हैं हम लोग कि भाई कुछ पॉइंट्स मार्क कर लेते हैं हम लोग, लाइक ये 1 प्लस एक्स, ये तो y को भी हमने 1 लिख दिया, ये नेगेटिव में लिख दिया y को माइनस वन, तो ये क्या हो गया x नेगेटिव में माइनस वन। तो ये दो पॉइंट्स आपके लिए आ गए। ये, ये इस फंक्शन में कहीं पे भी जाएँगे इस रूल्स में तो हमेशा x is equal to y यहाँ पे मिलेगा इस पॉइंट पे, ठीक है। तो रेफरेंस के लिए मैं एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है, जो y is equal, basically y is equal to x का ग्राफ है ये, मैंने ये लाइन ड्रॉ कर दिया, ठीक है। एक रेफरेंस के लिए सिर्फ ये लिखा कि भाई हमें समझ आ जाए कि भाई कैसा लिख रहे हैं यहाँ पे, है ना। देखिए अब देखो ये लिख दिया हुआ है, फिर से पहले जैसा ही करते हैं कि भाई x का वैल्यू लेस देन 1 लिखते हैं हम लोग, है ना, x के वैल्यू लेस देन 1 लेते हैं, ठीक है। तो जैसे x के वैल्यू लेस देन 1 लिखोगे तो लाइक हमने x power x is equal to 0.1 लिखा, तो x क्यूब क्या होगा, 0.1 इंटू 0.1 इंटू 0.1, तो वैल्यू क्या होगा, कम होता चला जाएगा। तो ओवरऑल वैल्यू की बात करेंगे तो ये x जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है हमने, तो वैल्यू डिक्रीज हो रहा है, मतलब आप इस तरह से इसको लिखना चाहोगे, कब? When x is less than one, ठीक है। एक्स जीरो पे तो x is equal to one पे तो हमने लिख दिया हुआ है, x is equal to one पे y is equal to one आता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा आ गया। एट द सेम टाइम अगर मैं ऐसा लिखूं कि नहीं भाई, अगर वन से ज़्यादा रखते हैं, when x is greater than one, ठीक है, तब क्या होगा, x, x cube, x five, तो एक्स ग्रेटर वन है, ये ऑब्वियस है, ये क्या होगा, वैल्यूज बढ़ते जाएंगे अभी, ठीक है ना। तो यहाँ तक समझ आ रहा है। अब फिर से देखो, x one is equal to, x is equal to one से पहले और बाद में वो अलग अलग पॉइंट्स जैसे दिखने चाहिए। तो देखो अब हम लोग इसका ग्राफ ड्रॉ करते हैं, है ना। देखिए, देखना समझना, ये तो पॉइंट हमें फॉलो करना ही पड़ेगा, x is equal to one, y भी क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए, ठीक है। देखिए ये ऐसा इस तरह का, जैसे y is equal to x cube का हमने ग्राफ खींचा था, कुछ वैसा ही पैटर्न बनेगा, ठीक है ना। ये ठीक है, यहाँ तक समझ आ रहा है ये। तो देखो एक हमने ये लाइन खींचा, फिर यहाँ से कंपेयर करेंगे दो अलग अलग ग्राफ, फिर एक नॉर्मल सा एक अंडरस्टैंडिंग पे एक सिंपल क्वेश्चन पूछेंगे आपसे, है ना। देखिए देखो हम लोग ये प्योर मैथ्स तो अलग से मैथ्स जैसा नहीं पढ़ रहे, मतलब मैथमेटिकल जो टूल्स है उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं। इससे एक मैथमेटिकल एबिलिटी जो है ना वो थोड़ी सी डेवलप हो जाएगी, ठीक है। फिर इसके बाद जब हम लोग फंक्शन पढ़ेंगे मेरे ख्याल से वो आसान लगेगा आपको, ठीक है। एक मैंने ऐसा ग्राफ खींच दिया, दूसरा मैं कुछ अलग सा कलर चूज़ कर लूँ, ये यहाँ तक समझ आ रहा है। अब देखो ये दूसरा ग्राफ लिया हमने, ये, ठीक है, ये सेकंड ग्राफ लिया हम ऐसा, ठीक है, ये ये देखो फिर से देखना इस पॉइंट के बाद, और यहाँ पे ये पॉइंट लास्ट टाइम मिसिंग था क्योंकि हम लोग इवन पावर पे गए थे, इस बार ये इस पॉइंट के बाद ये पैटर्न मतलब जो कंपैरिजन वाला चीज़ था वो शिफ्ट हो गया। देखो ये अलग है और ये अलग आ गया, ठीक है ना। यहाँ तक समझ आ रहा है। ये देखिए ये, ये दो डिफरेंट आ गए, तो मतलब वन के बाद ग्रीन लाइन ऊपर है, ठीक है, और ये जो दूसरा लाइन जो वायलेट टाइप का दिख रहा है वो पीछे है, ठीक है। इसके पहले क्या था, ये ग्रीन लाइन पीछे था, तो यहाँ भी क्या है, ग्रीन लाइन पीछे। यहाँ तक समझ आ रहा है, लिख सकते हैं ना। तो देखो ये y is equal to x के लिए था। अब अगर यहाँ पे मैं कहूँ कि भाई इन दोनों में से आपको एक y is equal to, देखो मैं ऐसा कह दूँ कि यार यहाँ पे एक y is equal to x power three का ग्राफ है और एक y is equal to x power five का ग्राफ है, तो कौन सा कहाँ पे होगा बता सकते हैं क्या? बिल्कुल बता सकते हैं।
इसके पीछे यहाँ से हम लोग देख लें, यहीं से चेक कर सकते हैं कि भाई अगर वन से कम है, यहाँ से अगर देख लो तो वन से अगर पीछे आते हो आप तो x ज़्यादा होता है, एक्स क्यूब और कम हो जाता है, एक्स पावर फाइव और भी कम हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ से क्या पता लग रहा है कि ये जो चीज़ है ये इसका पावर क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। समझ आ रहा है, इसका पावर क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। मतलब ये y is equal to x cube वाला ग्राफ है तो दूसरा क्या होगा, y is equal to x power five का ग्राफ होगा, लिख सकते। इसको अगर दूसरी तरह से समझना होता, इसके बाद से हमें कंपैरिजन दिखाना होता, तो देखिए यहाँ से गिवन x के लिए ये पैरेलल, यहाँ से देखो, अगर यहाँ से देखेंगे तो ये वैल्यू ज़्यादा होना चाहिए था, ये दूसरा क्या होना चाहिए था, कम, तो ये ज़्यादा है, मतलब ये इसकी पावर इससे ग्रेटर है, लिख सकते हैं ना। तो ये देखो, ये हमने जो खींचा ये x power two n minus one के लिए हमने ग्राफ खींच दिया। यहाँ तक समझ आ रहा है। अब अगर हम लोग एक नेक्स्ट ग्राफ लेते हैं कि भाई अगर हम लोग चलो रेशनल एक्स में यहाँ पे पॉलिनोमियल का आप, आपको मैंने सिखा दिया, जो आइडेंटिटी फंक्शन थे, जो स्क्वायर फंक्शन थे, क्यूब फंक्शन था, ठीक है। उसके बाद हमने पावर इवन लिया, पावर ऑड ले लिया, यहाँ तक सबके समझ आ गया। अब कुछ Rational Function पे चलते हैं हम लोग, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ से शुरू करते हैं हम लोग कि भाई अब अगर लिखा जाए कि भाई f x is equal to f x is equal to one upon x, one upon x, ठीक है, ये रेशनल एक्सप्रेशन के अंदर आएगा, है ना। This is an example of rational expression, लिख सकते, ठीक है, ये रेशनल एक्सप्रेशन के अंदर आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ग्राफ देखते हैं कि कैसा हो सकता है। सबसे पहले वही पॉजिटिव नेगेटिव किस क्वाड्रेंट में कैसे पहुंचेंगे वो एक बार चेक कर लिया जाए, ठीक है। अब देखो वन अपॉन एक्स, ठीक है, तो जब एक्स पॉजिटिव है, जब एक्स पॉजिटिव है तो वाई भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा, लिख सकते, ठीक है ना। और जब एक्स नेगेटिव है तो वाई भी क्या होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए, ठीक है। मतलब यहाँ पे इसके साथ और इसके साथ आपको ग्राफ दिखेगा, फर्स्ट एंड थर्ड, ठीक है ना, क्योंकि x positive y positive, x negative y भी नेगेटिव, ये पार्ट खाली दिखेगा हमें। यहाँ तक समझ आ रहा है, लिख सकते। तो अब देखो इसका ग्राफ खींचते हैं फिर से वन वाली वैल्यू के साथ, है ना, ठीक है। तो फिर से अगर हम लोग देखेंगे कि अगर इसको हमने वन लिख दिया है भाई, इसको भी वन लिख दिया और ये दो पॉइंट्स ना, और यहाँ पे हमने माइनस वन और इधर भी माइनस वन दे दिया, ठीक है। तो यहाँ देखो यार ये तो होगा, ठीक है, यहाँ तो ऐसा ही रहेगा और ये भी ऐसा, इसलिए कि when x is equal to plus one, y कितना हो जाएगा one upon one is equal to one, लिख सकते, लिख सकते हैं ना। और अगर हम लोग लिखे x is equal to minus one तो y कितना हो जाएगा one upon minus one, it will be minus one, लिख सकते। तो एक ये पॉइंट आ गया और एक ये पॉइंट आ गया, लिख सकते। अब देखो इसमें क्या है कि भाई ग्राफ का पैटर्न किस तरह का होना चाहिए। x का वैल्यू लेस देन वन रखूं तो क्या होगा कि भाई हमने पॉजिटिव वाली बात कर रहे हैं हम लोग, है ना, और x की वैल्यू लेस देन वन रख रहे हैं, ठीक है। तो लेस देन वन रखोगे तो जो सपोज एक example x is equal to zero point two रख दिया आपने, y कितना हो जाएगा one upon zero point two, तो ये कितना आ जाएगा फाइव, लिख सकते हैं। मतलब बहुत, अगर ये ज़ीरो, ये टोटल वन है तो ज़ीरो पॉइंट टू रखा, मतलब कुछ यहाँ पे रखा होगा आपने ये, तो ये एकदम से ऊपर y is equal to five लिख सकते। मतलब ये जितना अगर y छोटा है, when x is, when x is less than one, तो y क्या होगा definitely greater than one, in fact बहुत ऊपर चला जाएगा, लिख सकते। तो जब ये x इस रीजन में है तो y यहाँ तो बिल्कुल नहीं मिल सकता है, कि कहाँ मिलेगा, ऊपर मिलेगा, लिख सकते। और जब x वन से ऊपर जाएगा तब y इस रीजन में आएगा, क्योंकि अगर हमने x का वैल्यू देखना समझना, यहाँ तक समझ आया, ये मेरे ख्याल से आपने लिखा हुआ होगा, लिखना क्या है, ये सिंपल मैथमेटिक्स है, ठीक है। अब देखिए यहाँ तक तो समझ है ना, x को अगर प्लस वन रखेंगे तो y भी क्या होगा plus one, x minus one है तो y भी क्या होगा माइनस वन, ठीक है। अब देखिए if x is greater than one is equal to one, x is equal to one पे आपको पता है क्या है, है ना। तो अब क्या होगा y, तो y देखो अब इस जोन में आएगा, यहाँ पे अगर हमने एक x की वैल्यू टेन रख दी तो y कितना होगा वन अपॉन टेन, देखो ये यहाँ आ जाएगा। तो मतलब जब x छोटा है तो ये y इधर आ रहा है, ठीक है, x जब वन से बढ़ गया तो y इधर आ गया, यहाँ तक समझ आ रहा है। तो एग्जैक्टली यही चीज़ यहाँ पे भी होगा कि x जब इस जोन में होगा, ठीक है, तो y क्या होगा नेगेटिव में ऊपर होगा इधर, और जैसे x minus one से इस तरफ को आता है, ठीक है, y क्या होगा लिख सकते हैं ना, y इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा नीचे को, यहाँ तक समझ आ रहा है, लिख सकते हैं। तो अब यहाँ से जो ग्राफ बनता है देखो वन अपॉन एक्स का, वो कैसा हो जाएगा, ये कुछ यूँ मिलेगा आपको ऐसा, ठीक है।
ऐसा है ना। ये देखो ये एक्सिस के तरफ दिख रहा है कि भाई अगर एक्स, देखना यहाँ तक समझ आ रहा है, ये कैसे लिख दिया पता लगा, ये ऊपर जा मतलब एक्स की वैल्यू अगर जैसे जैसे जीरो की तरफ जाएगी वाई इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है, लिख सकते। और वाई जैसे जैसे यहाँ पे देखो ये लिख दिया हमने, और एक्स जैसे जैसे इन्फिनिटी की तरफ इधर ब-, बढ़ रहा है वाई जीरो की तरफ शिफ्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये जो हमने ग्राफ बताया ये वन अपॉन एक्स का ग्राफ बता दिया, लिख सकते हैं, यहाँ तक समझ आ गया। अब यहीं से देखो एक और, अ, यहाँ पे ग्राफ खींचते हैं अगर हम लोग, ये, अ, रेशनल का एक थोड़ा सा और एक एक्स्ट्रा लिया जाए, यहाँ तक समझ आ रहा है। तो रेशनल एक्सप्रेशन में एक और चीज़ लिया जाए, यहाँ तक समझ आ गया। तो वन अपॉन एक्स का इसको दिमाग में मतलब, अ, पैटर्न याद भी रखिएगा, ये फ्रिक्वेंटली यूज़ करते हैं। जैसे इसमें कुछ बच्चे केमिस्ट्री पढ़ते होंगे, कुछ फिजिक्स, यार ऐसा मतलब दोनों ही पढ़ते होंगे, ठीक है। तो आप, अ, बॉयल्स लॉ पढ़ते हैं, चार्ल्स लॉ पढ़ते हैं, है ना, अ, गैस इक्वेशन पढ़ते हैं, आइसोथर्मल प्रोसेस आपको याद होगा। आइसोथर्मल का ग्राफ कुछ ऐसा ही बनता है, नहीं थोड़ी बहुत फिजिक्स आती तो मैं उस हिसाब से कह रहा हूँ आपको, ठीक है। कुछ ऐसा ही बनेगा ग्राफ, ठीक है, P inversely proportional to V, नहीं। अब इसको थोड़ा सा चेंज किया जाए, चेंज करने के लिए हमने क्या किया, एक्स स्क्वेयर ले लिया। अब एक्स स्क्वेयर लिया, अब एक्स के किसी भी वैल्यू, किसी भी वैल्यू कहने का मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव, वाई, वाई मतलब एफ एक्स, ये नेगेटिव नहीं होगा, ये क्या होगा, नेगेटिव नहीं होगा। नेगेटिव नहीं होने का मतलब ये फिर से वाई के अबाउट सिमेट्रिकल होगा, मतलब ये जो ग्राफ होगा that will be symmetrical to Y axis, पहले भी बताया था हमने। ये क्या हो जाएगा, सिमेट्रिकल टू वाई एक्सिस। यहाँ तक समझ आ रहा है, लिख सकते हैं। तो सिमेट्रिकल टू वाई एक्सिस है। अब फिर से इसको देखते हैं कि कैसा होना चाहिए ग्राफ। अब फिर से देखो एक्स जब हमने यहाँ से यहाँ तक समझ आ गया, एक्स का वैल्यू फिर से वन अगर रख दिया हमने, वाई क्या हो जाएगा, वाई भी वन। मगर यहाँ से देखें अगर ये वन वन लिख सकते, फिर ये नेगेटिव में जाए तो एक्स माइनस वन, तो वाई भी क्या होगा, सॉरी स्क्वेयर है ना, तो एक्स वन वाई वन, और फिर अगर एक्स माइनस वन रखा हमने तो वाई क्या होगा, प्लस वन, ठीक है, लिख सकते हैं ना, यहाँ तक समझ आ रहा है। तो मतलब ये y के अबाउट, y axis के अबाउट सिमेट्रिक होगा, ठीक है। अब देखो जैसे जैसे फिर से वो कहानी यहाँ पे भी वैलिड है कि भाई x की वैल्यू अगर आप लेस देन वन रखोगे तो वन अपॉन एक्स स्क्वेयर बहुत ऊपर चला जाएगा। मतलब जब आपका x इस जोन में होगा तो y एकदम ऊपर होगा, ठीक है, और जब x इधर आएगा तो y नीचे आएगा, लिख सकते। फिर वैसे यहाँ पे x जब यहाँ होगा तो y इधर होगा, लेकिन जैसे x बढ़ेगा, लिख सकते हैं ना, x जब यहाँ पे है तो y ऊपर चला गया, लेकिन जैसे x का वैल्यू इधर नेगेटिव में इस तरफ आता है तो y भी क्या होगा, नीचे आएगा, लिख सकते। तो यहाँ पे अगर हमें ग्राफ खींचना है तो देखिए यहाँ तक समझ आ रहा है, मतलब ये जो पार्ट है y के हिसाब से खाली है इधर, x तक जब पहुँचेंगे तो देखना, मतलब जब x इधर बढ़ रहा है ऐसा इधर, ठीक है, तो x इस तरफ वन तक जैसे पहुंचेगा y का ये पार्ट ये खाली होगा, लिख सकते हैं ना, वो ऊपर जाएगा। क्यों जाएगा ये समझ आ गया। अब देखिए, देखना ये कुछ ऐसा कर देगा, ठीक है। तो सिमिलरली यहाँ पे भी हम लोग ऐसा ही, सॉरी यहाँ पे, यहाँ मैंने थोड़ा वही ध्यान हटी, दुर्घटना घटी वाली बात होगी, ये फिर से ये नेगेटिव पे ले लिया, एक्चुअली ये पॉजिटिव ही रहेगा, y ऑलवेज पॉजिटिव रहेगा क्योंकि सिमेट्रिकल की बात करेंगे। बाहर को सब्जी वाला आया तो मेरा ध्यान उधर चला गया, नहीं चलो कोई नहीं। तो ये देखो पॉजिटिव, तो पॉजिटिव के लिए हमने इधर लिख दिया, नेगेटिव अगर जाएँगे तब भी ये वैल्यू तो यही आएगा, तो अगर हमने x को नेगेटिव भी लिया है तो y तो पॉजिटिव आएगा बट ऊपर चला जाएगा, तो जो ग्राफ बनेगा वो कुछ ऐसा, ठीक है। उसको थोड़ा सा रेक्टिफाई कर लीजिएगा, हमने गलती से लिख दिया था, है ना, ये ऐसा लिख सकते हैं। यहाँ तक समझ आ रहा है यार, कलर और ये लोगो मैच कर रहा है किसी कोचिंग के साथ, नहीं <laughs> चलो कोई नहीं, मैं इसको ऐसा करता हूँ, ठीक है, ये हुई ना बात, यस, लिख सकते, यहाँ तक समझ आ गया है। तो देखो ये ग्राफ हो गया हमारा, मतलब ऐसा नहीं कि मैं कोचिंग से हमारी कोई दुश्मनी है, है ना, मैं खुद भी पहले कोचिंग में जॉब करता था, अब खुद का चलाता हूँ, है ना, बट कोचिंग का जो पैटर्न है वो थोड़ा सा ठीक करने की ज़रूरत है, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ तक समझ आ रहा है। तो ये ग्राफ हो गया है ना, तो वन अपॉन एक्स लिख दिया हमने, वन अपॉन एक्स स्क्वेयर लिख दिया, यहाँ तक समझ आ रहा है। तो ये हम लोग रेशनल एक्सप्रेशंस में कुछ कर रहे हैं, यहाँ तक बिल्कुल समझ आया। अब यहाँ से फिर नेक्स्ट जो GRAPH GUIDE 3 होगा उसमें फिर वन अपॉन ऐसा लिख देंगे, वो एक्स पावर टू एन रख देंगे, या फिर वन अपॉन एक्स पावर फिर टू एन माइनस वन रख देंगे, ठीक है। उसके बाद वो कंप्लीट होगा, देन इरेशनल पे जाएँगे, ठीक है ना, इरेशनल पे जैसे रूट ले लेंगे, है ना, रूट वाला करने के बाद फिर मैं वो एक्सपोनेंशियल पे जाऊंगा, है ना, देन ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन करेंगे। तो फाइनली वो जो फिर इन्वर्स ट्रिगोनोमेट्रिक भी कर लेंगे। मतलब इस पूरे सीरीज़ में जितना ग्राफ हम लोग कर सकते हैं, है ना, जितने की ज़रूरत होती है साइंस के हिसाब से, मैथ्स के हिसाब से, वो ज़रूर करा देंगे हम आपको, ठीक है।
चलिए, हाँ, एक बार अगर समझ आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और कुछ दोस्तों को भी बताना यार, ये यही मेरे लिए वो एनर्जी है ना। आप जितने लोग आएंगे और कुछ अगर आपको लगता है तो ज़रूर बताइए हमें, मतलब आपके फीडबैक्स बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, कुछ क्या बेटर कर सकते हैं हम लोग, है ना। ठीक है।